Hello guys and welcome back to Pokemon Unite की अनदर वीडियो में। और मेरे को मालूम है मैं बहुत दिनों के बाद जा रहा हूँ वीडियो अपलोड करने। I think one week हो चुका है जब तक मैंने एक भी वीडियो अब तक अपलोड नहीं करी थी। तो फाइनली एक वीडियो मैं ड्रॉप करने जा रहा हूँ गाइस, थोड़ा बिजी चल रहा हूँ, आधों को मालूम है आधों को नहीं मालूम है, तो पता लग जाएगा। देखो तो भाई चैनल का सीन ये चल रहा है कि हम बस वहीं पे अटके हैं 8.34 एक हफ्ते से देख रहा हूँ डेली, कभी कम हो रहे कभी बढ़ रहे हैं, तो चलो छोड़ो। अब बात करते हैं देखो लीग्स पे। तो यहाँ पे सबसे पहले लीग जो है ड्राफ्ट मोड फैब में आने वाला है, ये तो कंफर्म है गाइस। नेक्स्ट चीज़ यहाँ पे चारिजार्ड अब यूनाइट के अंदर आप देख सकते हो कि फायर पंच और फ्लेम थ्रोवर को यूज़ कर सकता है इन यूनाइट फॉर्म। म्यूटू वाई को नर्फ कर दिया गया है बेसिकली, अब तो उसके एवोल्यूशन को भी थोड़ा और नर्फ कर दिया गया है गाइस। अब उसको एओस कॉइन्स लगते हैं इवॉल्व होने में, पहले क्या था 5 का हिट करते ही इवॉल्व हो जाता था गॉज फुल होते ही। नेक्स्ट यहाँ पे रेड बफ आप देख सकते हो, स्लो ड्यूरेशन थोड़ी सी पोकेमॉन्स की मतलब हाफ कर दी गई है बेसिकली, मतलब जो उसका इफेक्ट था रेड बफ का उसको थोड़ा कम कर दिया गया है। रिक्वाजा यहाँ पे देख सकते हो, बफ का जो रिक्वाजा का बफ था ये भाई एक्सपायर होने वाला है 1 मिनट के अंदर। ये मेरे को सबसे ज़्यादा बेकार चीज़ लग रही है, अभी तक मैं कंफर्म नहीं हूँ 100% आएगा कि नहीं, लेकिन चांसेस हैं। नेक्स्ट बात करते हैं चैंडलवेयर, यहाँ पे आप देख सकते हो basically spell that can recast now has been animated, तो इनके एनिमेशंस में कुछ काम किया गया है। लास्ट यहाँ पे आप देख सकते हो Orianna swap our shield from damage spells, ये मेरे ख्याल से जो हेल्ड आइटम है बेसिकली नया जो आने वाला था उसके लिए। क्रैमोरेंट आप यहाँ पे देख सकते हो कि डाइव प्लस पे हर बार पिकाचू बूस्टेड मिलेगा उसको, ग्रैंड सा पिकाचू बूस्टेड। अब बात करते हैं गाइस जो स्प्रे से रिलेटेड मैंने एक वीडियो में बात भी करी थी और बहुत सारे बंदों को मतलब, आ, मालूम नहीं है कि सच में क्या कुछ ऐसा आने वाला है जिससे हॉलोवेयर शाइनी चमकेंगे, मतलब हॉलोवेयर्स कुछ अलग दिखेंगे क्या गेम के अंदर। तो जी हाँ गाइस, आप यहाँ पे देख सकते हो हॉलोवेयर इफेक्ट स्प्रे। तो बेसिकली ये कोई स्प्रे होगा जिससे मेरे ख्याल से हॉलोवेयर्स के कलर चेंज हो जाएंगे या फिर कुछ होगा यार यूनाइट एनिमेशंस चेंज हो जाएंगे क्या गेम के अंदर, ऐसा कुछ होगा। अभी पूरा प्रॉपर हम पे वो नहीं है तो कुछ अभी बता नहीं सकता हूँ मैं। थर्ड चीज़ यहाँ पे बात करते हैं गाइस, शाइनी रिक्वाजा जो आने वाला था गेम के अंदर उसके रिगार्डिंग थोड़ी सी अपडेट रिलीज़ करी है पोकेमॉन यूनाइट वालों ने अपनी साइड से। तो ये परमानेंट नहीं होगा जहाँ तक मैं बता दूँ, अब आधे से ज़्यादा बंद होगा, दिल टूट गया होगा ये सुन के। तो ये बेसिकली एक इवेंट था जो ड्रैगन किंग बैटल इवेंट था, उसको वो करने के लिए यहाँ पे इसको 22 फरवरी से लेके 7 मार्च तक आप यहाँ पे पढ़ सकते हो। गेम के अंदर शाइनी रिक्वाजा होगा, लेकिन उसके बाद मेरे ख्याल से अपडेट करके इसको हटा दिया जाएगा और नॉर्मल रिक्वाजा ला दिया जाएगा गेम के अंदर, जो कि नॉर्मल ग्रीन कलर का है और ये थोड़ा मतलब डार्क टाइप का हो जाता है। बेसिकली मैं वैसे ही एक्सप्लेन कर रहा हूँ, मेरे को कमेंट में ठीक मत करने लग जाना।
अब देखो 22 तारीख को गाइस मैं एक डेट बताता हूँ, 22 तारीख को बहुत सारी चीज़ें आने वाली है गेम के अंदर, मेरे को ऐसा पता लगा है। मतलब बफ नर्फ सब कुछ, मतलब 22 तारीख को एक यूँ समझ लो कि अपडेट लाइट हमें पता लग जाएगा, क्योंकि मेजर अपडेट तो 29 को ही आएगा। लेकिन ये क्या करते हैं कि मेजर अपडेट से पहले एक छोटा सा अपडेट देते हैं जिसमें बहुत सारी चीज़ें गेम के अंदर डाल देते हैं, मतलब टूल्स, इमेजेस विमेजेस ऐड कर देते हैं सब कुछ, और वो चीज़ ये ऐड कर देते हैं। बाकी आपको तो पता ही है कि बैटल पास भी मियोस्क्राडा का आने वाला है गेम के अंदर। जिनको नहीं मालूम था मैं उनको बता दूं कि नेक्स्ट बैटल पास जो होने वाला है गाइस वो मियोस्क्राडा का होने वाला है। तो अगर आपको मियोस्क्राडा पसंद है या आपका फेवरेट पोकेमॉन है तो जेम्स इकट्ठा करना अभी से चालू कर दीजिए। तो बस गाइस ये वाली वीडियो इतनी थी, I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। और हाँ गाइस आज मैं स्ट्रीम नहीं करूँगा, संडे को स्ट्रीम करूँगा, आज मन नहीं कर रहा, प्लीज़ समझ जाओ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय गाइस।